Hello friends, जागरूती स्वेजपूट में आपका स्वागत है और मैं हूँ जागरूती भट आज हम बनाएंगे ग्रीन एपल की सबजी एपल तो हम खाते हैं ग्रीन एपल हम ऐसे ही नहीं खाते हैं सबजी बनाये, सबजी बहुत ही टेश्टी लगती है तो ग्रीन एपल को इस तरह से कट कर लेंगे, तो देखो कटर की मदद से, अगर कटर नहीं है आपके पास आप चपू की मदद से करें, तो देखो ये बीज वगेरे निकल गए, अभी ये स्लाइस हमारी हो गई है, थोड़ी मोटी स्लाइस है, तो मैं इसे थोड़ी पतली या फिर आप राउन सेप में कट कर सकते हैं, जो भी सेप आपको पसंद हो, तो देखो ये स्लाइस हम थोड़ी पतली कर ली हमने, और एक्स्ट्रा जो भी बीज वगेरे रह गये हैं, वो हम अच्छे से निकाल लेंगे, तो देखो ये हो गया, अभी हम कड़ाई गेस के जीरा डालेंगे, एक छोटी चमच जितना, और राई जीरा फुटने के बाद हम एसमें डालेंगे हिंग, अभी हम इसमें डालेंगे स्लाइस में कटी हुई एपल तो स्लाइज एपल की डालने के बाद हम इसमें मसाले करेंगे गेस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखें फ्रेंट्स तो लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर, घन्याजिरा पाउडर और नमक डाल दिया और अभी हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद एकड़ लो फ्लेम पर इसे 2-3 मिर्ट तक बिल्कुल अच्छा सॉफ्ट हो जाए हमारा एपल तब तक हम इसे पकने देंगे तो ठक कर इसे 2-3 मिर्ट तक बिच-बिच में देखते हुए पकाई तो देखो तीन मिट के बाद हम चेक करेंगे एपल हमारा अच्छे से पक चुका है की नहीं तो इस तरह से थोड़ा दबा के देखे तो ये एपल हमारा अच्छा सोफ्ट हो चुका है अभी हम इसमें डालेंगे मुंफली के दाने को हमने क्रस्ट कर लिया है दो चमत जितना डालेंगे अभी इसमें डालेंगे चाट मसाला ओप्सनल है फ्रेंट्स चाट मसाला आपको नई पसंद ना डाले अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी चीनी और अच्छे से मेक्स कर लेंगे अभी हम इसे ढख कर आदे मेर्ट तक अच्छे से पकने देंगे चीनी हमने डाली है वो अच्छे से मीक्स हो जाए आदे मेर्ट के बाद गेस्क्री फैम को ओफ कर एक से दो मेर्ट तक इसे सीजने दे और फिर इसे गर्मा गरम ही सर्विंग डीस में साव करे तो फ्रेंट्स बनाईए और अपने अनुभों हमारे साथ जागरूत इस वेजबूट पर सेर करें बताए कि इसलगे आपको रेसिपी बसंद आये तो प्लीज लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना बुलें मिलते है अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ थेंक यू